तमाम पेचों के बाद जब Maharajganj में यह Congress ने सीट क्लियर किया कि भाई वहां से कौन चुनाव लड़ने वाला है, उसके बाद सियासी घमासान मच गया। नमस्कार, मैं हूं रजत और आप देख रहे हैं Janta Junction. बात करने वाले हैं Maharajganj सीट की, बात करने वाले हैं कि तमाम मुश्किलों के बाद, तमाम पेचों के बाद Congress ने आखिरकार वहां से लोकसभा प्रत्याशी का नाम सुझाव में लाया, जिसके बाद बवाल हो गए। बवाल ऐसा हुआ कि Congress के लोगों ने ही पहले इसका विरोध किया, लेकिन जब आला कमान का हुक्म था तो भाई मानना ही था, बाद में वो मान गए। विरोध का कारण यह था कि वहां से जो नाम सुझाया गया वो है Akash Singh. Akash Singh के बारे में शायद आप भी उतना नहीं जानते होंगे, हम भी आज उनके बारे में जब खंगाल रहे थे, पता कर रहे थे तो उनके पिता का नाम सबसे पहले आया। उनके पिता का नाम है akhilesh prasad singh, काफी बड़े नेता हैं, Congress के काफी कद्दावर नेता हैं और Congress बिहार में उनकी खासा पकड़ भी मानी जाती है, क्योंकि वो Congress प्रदेश अध्यक्ष हैं बिहार के और साथ ही साथ बिहार सरकार में महागठबंधन में कई बार वो मंत्री भी रह चुके हैं। यह उनका परिचय है और उनके बेटे का परिचय यह है कि उनका बेटा जो Akash Singh है वो akhilesh prasad singh का बेटा है। बस इससे ज्यादा कुछ ज्यादा परिचय नहीं है। हालांकि इससे पूर्व भी वो एक बार चुनाव लड़ चुके हैं रालोजपा की तरफ से, लेकिन उसमें भी ये कुछ खास कर नहीं पाए थे, चुनाव हार गए थे और इस बार Maharajganj उन्हें थमा दिया गया है। Maharajganj थमाने के पीछे बहुत सारे कारण बताए जा रहे हैं। ये माना जा रहा है कि भाई akhilesh prasad singh ने अपनी पावर को पूर्णतः इस्तेमाल किया और उन्होंने अपने मित्र संगठन सचिव वेणुगोपाल की मदद से मल्लिकार्जुन खड़गे को मनाने में कामयाब रहे, तमाम आला अधिकारी और नेताओं को मनाने में कामयाब रहे और टिकट अपने बेटे के झोली में लेकर डाल दिए। अब यहां से उनके बेटे का राजनीतिक करियर शुरू होता है। हालांकि वो राजनीति में शुरू से ही एक्टिव थे अपने जिले में, उनका जिला है अरवल और वहीं से वो राजनीति करते आ रहे हैं, लेकिन अचानक Maharajganj में आ जाना ये थोड़ा कहीं ना कहीं लोगों के दिमाग में खटक रहा है। लोग सोच रहे हैं Akash Singh Maharajganj क्यों आए? भाई Maharajganj में क्या कोई ऐसा नेता नहीं मिला Congress को जिन्हें वो वहां से टिकट दे सके? सच्चिदानंद राय लगातार कोशिश कर रहे थे कि भाई Congress उनको टिकट दे दे। वो अपने बीवी के नाम को हमेशा सजेस्ट कर रहे थे, अपने धर्मपत्नी के नाम को लेके आगे आ रहे थे और कह रहे थे कि इस बार हमें टिकट दिया जाए लोकसभा से, और अभी तक वो ये मान के बैठे थे कि मुझे ही टिकट देगी Congress. लेकिन जब ये क्लियर हुआ कि नहीं भाई अब वहां से Akash Singh चुनाव लड़ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं अब इंजीनियर सच्चिदानंद राय निर्दलीय लड़ने पे विवश नजर आ रहे हैं। वहीं रणधीर सिंह भी बागी हो चुके हैं महागठबंधन से। राजद नेता रणधीर सिंह वो भी बोल चुके हैं कि भाई उनके साथ धोखा हुआ है, आरजेडी ने उनके साथ धोखा किया है और 28 तारीख को वो क्लियर करेंगे अपने लोगों से सुझाव लेके, अपने समर्थकों से ये सुझाव लेके कि वो निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं कि नहीं लड़ रहे हैं। वहीं अगर बात करें तो bjp की तरफ से दो बार रह चुके सांसद जनार्दन सिंह सिग्रीवाल एक बार फिर से ताल ठोकते नजर आ रहे हैं और वो कहा जाता है ना, किस्मत हो तो सिग्रीवाल जैसी, मतलब क्या किस्मत लेके आए हैं वो। इस बार भी उनके सामने ऐसा कोई प्रतिद्वंदी दिखाई नहीं दे रहा है जो उन्हें मात दे सके। हालांकि ये रणनीति, ये चुनावी मैदान अंत तक क्या कर दे इसकी कोई गारंटी नहीं है, लेकिन अभी तक जनार्दन सिंह सिग्रीवाल जो है वो अपनी बढ़त बढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं। और इसका साफ और इसका साफ वजह यह है कि Akash Singh को वहां से टिकट दे देना। Akash Singh जिनको महाराजगंज की जनता जानती भी नहीं है, जब मैं महाराजगंज की जनता में से कुछ लोगों को कॉल करके बात कर रहा था तो वो लोग भी मुझसे ये पूछते नजर आ रहे थे कि भाई ये कौन है जिन्हें यहां से चुनाव लड़ने के लिए बोला जा रहा है। बाकी Akash Singh का करियर कैसा होने वाला है इसके बारे में तो कुछ कहा नहीं जा सकता, चुनावी अंजाम कैसा होने वाला है इसके बारे में तो कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन फिलहाल कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष ने अपने शक्तियों का क्या उपयोग किया है, अपने ही बेटे को दे दिया है टिकट महाराजगंज का। मैं आपको बता दूं, हमेशा से ये कांग्रेस के ऊपर परिवारवाद का ये जो एक तरीके से बातें कही जाती है कि ये परिवारवाद करती है कांग्रेस, परिवार को ही प्रमोट करती है कांग्रेस, उसका एक सीधा और साफ उदाहरण भी आप महाराजगंज में दे-, देख सकते हैं, जहां कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष ने अपने बेटे को ही चुनाव में उतार दिया। हालांकि क्लियर नहीं हो रहा था, कुछ समय तक ये कयास लगाए जा रहे थे कि दुबे जी को वहां से टिकट दे दिया जाएगा। दुबे, दुबे जी की खासा पकड़ मानी जाती थी महाराजगंज से और वो कांग्रेस के काफी बड़े नेता भी हैं, काफी कद्दावर नेता भी हैं, लेकिन ये अटकलें क्लियर हो गई कि भाई अब इस बार उन्हें भी टिकट नहीं मिलने वाली है। मतलब मुश्किलें साफ है, क्लियर हो चुका है ये बात कि Akash Singh ही वहां से चुनाव लड़ने वाले हैं, वो भी कांग्रेस के टिकट। तो भाई परिवारवाद की इससे सुंदर विवेचना कुछ और नहीं हो सकती। बाकी इसके ऊपर आप क्या कहते हैं, अपना राय आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं। बाकी मेरा नाम रजत है और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन।